हेलो स्टूडेंट्स, मैं Kamlesh Kumar Sinha competition community के YouTube Channel पर आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि हमारा sub inspector के लिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की जो सीरीज चल रही थी, उस सीरीज में जो इतिहास के सब्जेक्ट को हम देख रहे थे या उनके क्वेश्चन को देख रहे थे, उस सीरीज को आज हम आगे बढ़ाएंगे। और आज हम जिन क्वेश्चन का अध्ययन करेंगे वो होगा आपका मध्यकालीन भारत का प्रश्न होगा। तो आइए शुरुआत करते हैं मध्यकालीन भारत के प्रश्नों के साथ। और ये रहा आपका पहला प्रश्न, मोहम्मद बिन कासिम के द्वारा सिंध की विजय कब हुई? जैसे कि मध्यकालीन भारत की शुरुआत हुई तो मध्यकालीन भारत में मुस्लिम देशों का आक्रमण हुआ, मुस्लिम लोगों का आक्रमण हुआ। तो जब मुस्लिम आक्रमण हुए तो उनमें सबसे पहले आक्रमण हुआ था अरबों का। तो यहाँ पर सबसे पहले भारत में या बोलना चाहिए सिंध प्रांत में अरबों का आक्रमण हुआ। और जब अरबों का आक्रमण हुआ तो एक अरब आक्रमणकारी आया था जिसका नाम था मोहम्मद बिन कासिम। और मोहम्मद बिन कासिम ने उस समय सिंध पर आक्रमण किया और सिंध में उस समय एक राजा हुआ करते थे जिनका नाम था राजा दाहिर। और सिंध में आक्रमण करेंगे और इस राजा दाहिर को, सिंध के राजा दाहिर को ये क्या कर देंगे, पराजित कर देंगे। आपको पूछा है कि सिंध के राजा दाहिर को कब पराजित किया गया, तो आप बताएंगे सिंध के राजा दाहिर को ऑप्शन नंबर सी सात सौ बारह ईस्वी में इसने पराजित किया। एक चीज और आप याद रखेंगे, यहां पर जब सिंध का राजा सिंध का राजा जब पराजित हो जाता है और जब अरब आक्रमणकारी मोहम्मद बिन कासिम आया तो इन्होंने यहां पर क्या किया, जजिया कर लगाया। पहली बार एक नया टैक्स आपको देखने मिला जिसे हम बोलेंगे क्या, जजिया कर बोलेंगे, जजिया कर। तो इन्होंने एक टैक्स लगाया जिसे हम बोलते हैं जजिया कर, जजिया कर, जजिया कर। और ये जजिया कर या जजिया टैक्स जो लगाया गया, ये लगाया गया जिन्होंने मुस्लिम धर्म नहीं अपनाया गया या बोला जाए हिंदुओं पर इन्होंने ये टैक्स लगाया था। उसमें भी कुछ लोगों को इन्होंने छूट दी थी, जैसे कि आपके महिला हैं, जैसे महिला हैं, महिला, दूसरा बच्चे, महिला, बच्चे, बूढ़े व्यक्ति हैं, बूढ़े व्यक्ति हैं, आपके विकलांग व्यक्ति हैं, विकलांग हैं, विकलांग हैं, और जैसे आपके ब्राह्मण, ब्राह्मण। इन पर इन्होंने इन पर इन्होंने जजिया कर को नहीं लगाया, इन पर लागू नहीं किया। अब आप बोलेंगे इन पर जजिया कर क्यों नहीं लगाया, तो रीज़न ये था क्योंकि ये कोई भी आय जनरेट नहीं करते, इनकी कोई आय होती नहीं है, खुद की कोई आय नहीं होती, तो इनसे कर नहीं लिया गया था और इन पर जजिया कर नहीं लगाया गया था। तो आप ये दो चीज़ें याद रखेंगे, एक अरब आक्रमणकारी आया मोहम्मद बिन कासिम, उसने सिंध के राजा दाहिर को पराजित किया, साथ ही साथ यहाँ पर सिंध प्रांत पर इसने क्या किया, जजिया टैक्स लगाया, और ये पहली बार ये आपको भारत में देखने मिल रहा है। अगला प्रश्न, शाहनामा के लेखक कौन है? शाहनामा के लेखक कौन है? तो शाहनामा के लेखक के बारे में आपको पूछा है तो सबसे पहले हम आंसर देख लेते हैं। तो शाहनामा के लेखक हैं फिरदौसी। फिरदौसी ने एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम था शाहनामा। वैसे ही हम कुछ ऑप्शंस को और देख लेते हैं, जैसे आपका एक ऑप्शन आपको दिख रहा है उतबी। उतबी उतबी ने भी एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम था किताब किताब उल यामिनी। उद्बी की एक पुस्तक का नाम है किताब उल यामिनी। वैसे ही अलबरूनी जब भारत आया तो उसने भी एक पुस्तक लिखी थी जिसे हम जानते हैं इस नाम से, बोलेंगे हम किताब किताब उल हिंद, किताब उल हिंद नाम की पुस्तक लिखी। तीसरा ये भी बर्नी भी एक राइटर था, बर्नी में भी एक पुस्तक लिखी जिसे हम बोलते हैं तारीख तारीख ए फिरोज शाही, तारीख ए फिरोज शाही नाम की पुस्तक लिखी। तो आपको लेखकों के नाम भी एग्जाम में एक क्वेश्चन यहाँ से आना है और मध्यकालीन भारत में कोशिश की जाती है कि लेखकों की पुस्तकों के नाम आपको हमेशा पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर आपका जो करेक्ट आंसर है वो क्या है? शाहनामा की पुस्तक फिरदौसी, फिरदौसी ने लिखी, शाहनामा ने फिरदौसी लिखी। क्लियर है। अगला जो प्रश्न है, मोहम्मद गौरी ने जयचंद को किस युद्ध में पराजित किया गया? जैसे कि अभी जस्ट आपकी एक मूवी आई थी पृथ्वीराज चौहान, तो चौहान वंश के बारे में आपको थोड़ी सी जानकारी यहाँ पर दे दी जाती है। तो पृथ्वीराज चौहान जो चौहान वंश के राजा थे, उस समय उनके साथ दो लड़ाइयाँ लड़ी थी मोहम्मद गौरी ने। एक जिसे कहा जाएगा आपका तराइन का फर्स्ट युद्ध लड़ा गया था मोहम्मद गौरी के द्वारा ग्यारह सौ इक्यानवे में, और तराइन का सेकंड युद्ध, ये दोनों युद्ध आपके मोहम्मद गौरी मोहम्मद गौरी और और पृथ्वीराज चौहान के बीच लड़ी गई थी, पृथ्वीराज चौहान के बीच लड़ी गई थी, जिसमें तराइन के प्रथम युद्ध में, तराइन के फर्स्ट बैटल ऑफ तराइन में यहाँ पर आपका पृथ्वीराज चौहान, चौहान वंश के राजा पृथ्वीराज चौहान जीत गए थे। परंतु दूसरा जो युद्ध हुआ तराइन का सेकंड बैटल, उसमें पृथ्वीराज चौहान हार गए, पृथ्वीराज चौहान हार गए। अब यहीं पर इसका आंसर भी छुपा हुआ है। अब जब पृथ्वीराज चौहान हारे तो उनके हारने के पीछे कहा जाता है कि उस समय गहड़वाल वंश के राजा जयचंद, उनका एक हाथ था और उन्होंने सहायता की थी किसकी? मोहम्मद गौरी की, जिसके कारण ये पृथ्वीराज चौहान इस तराइन के द्वितीय युद्ध में हार गए थे। और तराइन का द्वितीय युद्ध में जब हार गए पृथ्वीराज चौहान, उसके बाद मोहम्मद गौरी ने जयचंद के साथ भी एक युद्ध लड़ा, जयचंद के साथ एक युद्ध लड़ा, उसे कहा जाता है बैटल ऑफ चंदावर। और ये बैटल ऑफ चंदावर लड़ा गया कब? ग्यारह सौ चौरानवे में, ग्यारह सौ चौरानवे में यह युद्ध लड़ा गया। तो यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। ग्यारह सौ चौरानवे में गौरी ने गौरी और मोहम्मद गौरी और आपका जयचंद के बीच यह लड़ाई हुई थी, जिसमें जयचंद पराजित हुआ था, जयचंद पराजित हुआ था। कई बार कई बार बोला भी जाता है किसी धोखेबाज को अगर कोई बोलना हो, एक वर्ड बोलना हो तो जयचंद कहा जाता है, क्योंकि जयचंद ने आपकी तराइन के सेकंड बैटल में पृथ्वीराज चौहान को धोखा दिया था, ये माना जाता है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। नालंदा विहार को विध्वंस किसने किया, यानी नालंदा विहार जो है उसे किसने तोड़ा?
तो सबसे पहले मैं चीज़ों को बता दूं कि नालंदा को बनाया किसने था। नालंदा को बनाया था गुप्त वंश के एक शासक, नालंदा को गुप्त वंश के एक शासक जिनका नाम है कुमार गुप्त। कुमार गुप्त ने इसका निर्माण किया था, कुमार गुप्त ने इसका निर्माण किया था। अब आगे चलकर आगे चलकर मध्यकालीन भारत में मध्यकालीन भारत में अलाउद्दीन खिलजी और उसके पहले आपको बख्तियार खिलजी जो मिलेगा, बख्तियार खिलजी, तो बख्तियार खिलजी ने इस नालंदा विश्वविद्यालय को बंगाल अभियान के पश्चात तोड़ दिया था। तो अगर आपको पूछा जाए कि नालंदा विहार किसने तोड़ा, तो आप बताएंगे बख्तियार खिलजी ने तोड़ा। और ये आता था उस समय मोहम्मद गौरी के गुलामों में, इनका नाम जो है मोहम्मद गौरी के गुलामों में गिना जाता था। जैसे मोहम्मद गौरी के अगर गुलामों की बात करें, मोहम्मद गौरी के गुलामों की बात करें तो एक हुआ करता था आपका कुतुबुद्दीन ऐबक, कुतुबुद्दीन ऐबक एक गुलाम था कुतुबुद्दीन ऐबक, दूसरा था उस समय कुबाचा, दूसरा था कुबाचा और तीसरा था यलदौज, यलदौज। ये मोहम्मद गौरी के कुछ गुलाम हुआ करते थे, जिसमें एक गुलाम था बख्तियार खिलजी, जो बंगाल अभियान जाने के पश्चात इसने क्या किया था, इस नालंदा विहार को तोड़ दिया था, नालंदा विहार को तोड़ दिया था। और एक प्रश्न अगर आपको और पूछा जाए कि नालंदा जो है, नालंदा किस चीज़ के लिए फेमस है, तो ये बौद्ध विहार है। तो बौद्धों में भी दो शाखाएं हुआ करती थी, एक हीनयान और महायान। तो कई बार आपको प्रश्न पूछा है कि Oxford of Mahayana, Oxford of Mahayana यानी महायान का केंद्र किसे कहा गया, तो आप बताएंगे महायान का जो केंद्र हुआ करता था उस समय नालंदा हुआ करता था। क्लियर है। कुवत उल इस्लाम मस्जिद अढ़ाई दिन का झोपड़ा कहाँ स्थित है? कुवत उल इस्लाम मस्जिद और अढ़ाई दिन का झोपड़ा। सबसे पहले जाने कि मस्जिद किसके द्वारा बनाई गई, तो इस ये मस्जिद को मोहम्मद गौरी के गुलाम जिनका नाम था कुतुबुद्दीन ऐबक, तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने यहाँ पर कुतुब मीनार का निर्माण करवाया था दिल्ली के महरौली में। साथ ही साथ उसी कुतुब मीनार के पास एक चीज़ और बनाई थी, उसे बोलेंगे हम लोग कुवत उल इस्लाम मस्जिद। तो इसे किसने बनाया? कुतुबुद्दीन ऐबक ने। पहले इस चीज़ को जान लीजिए, कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुबुद्दीन ऐबक ने इसका निर्माण किया था। एक बनाया था कुवत उल इस्लाम मस्जिद और एक बनाया था अढ़ाई दिन का झोपड़ा। अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो नामक मस्जिद है ये बनाई गई थी अजमेर में, अजमेर में। और कुवत उल इस्लाम मस्जिद बनाई गई थी, ये बनाई गई थी दिल्ली में। तो दिल्ली व अजमेर में इसे बनाया गया। तो आपका कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी जो है ये करेक्ट होगा। दिल्ली में, दिल्ली में उसी कुतुब मीनार के पास एक चीज़ बनाई गई, उसे बोलेंगे हम लोग कुवत उल इस्लाम मस्जिद। और अजमेर में बनाया गया अढ़ाई दिन का झोपड़ा, अढ़ाई दिन का झोपड़ा। बोला यह जाता है कि जो अजमेर में अजमेर में पहले चौहान वंश का वहां पर शासन हुआ करता था और चौहान वंश के राजा विग्रहराज चतुर्थ, विग्रहराज फोर्थ, चौहान वंश के राजा विग्रहराज विग्रहराज चतुर्थ ने चतुर्थ ने संस्कृत विद्यालय बनाया हुआ था। पहले जो था यह एक संस्कृत विद्यालय संस्कृत विद्यालय हुआ करता था। इस संस्कृत विद्यालय को तोड़ा किसने? कुतुबुद्दीन ऐबक ने संस्कृत विद्यालय को तोड़ा और इसी संस्कृत विद्यालय के दीवारों पर अढ़ाई दिन का झोपड़ा बनाया, अढ़ाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद बनाई। और अढ़ाई दिन भी नाम कैसे पड़ा, ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। ये ढाई दिन में बनाया गया बोला जाता है, टू एंड हाफ, ढाई दिन में बनाया गया इस मस्जिद को, इसीलिए इसका नाम पड़ा अढ़ाई दिन का झोपड़ा। क्लियर है? तो ये कहाँ पड़ेगा अढ़ाई दिन का झोपड़ा मस्जिद? आपका अजमेर में। और पहली चीज कौन सी? कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद, ये पड़ेगी दिल्ली में। और एक और चीज याद रखेंगे, कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा जो चीज बनाई गई थी वो तीसरी है कुतुब मीनार, कुतुब मीनार। ये तीन चीजों का आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किसने कुतुब मीनार के निर्माण में योगदान नहीं दिया? यानी कुतुब मीनार जो अगर बात करें हम लोग कि कुतुबुद्दीन ऐबक ने पूरा बनाया, ये बात वैसी नहीं है। कुतुब मीनार कुतुब मीनार को यानी जो बनाने की शुरुआत की गई, यानी नींव रखी गई थी, तो नींव रखने वाला कुतुबुद्दीन ऐबक था, बट कंप्लीट किसी और ने करवाया। तो देख लेते हैं, चले। तो यहां पर जब कुतुब मीनार की शुरुआत हुई थी, कुतुब मीनार की जब शुरुआत हुई तो कुतुब मीनार का जो आपका पहला मंजिल आप देखेंगे, पहला जो फ्लोर बनाया गया, तो पहला फ्लोर जो था कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा बनाया गया। पहली जो मंजिल थी कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा बनाई गई और इसके बाद उसकी क्या हो गई, जल्द ही मृत्यु हो गई। उसके बाद हम देखेंगे कुतुबुद्दीन ऐबक के बाद अगला जो शासक आया था दिल्ली सल्तनत में वह था इल्तुतमिश। इल्तुतमिश और इल्तुतमिश जब शासन में आया, इल्तुतमिश जब शासन में आया तो उसने क्या किया, इस कुतुब मीनार का निर्माण पूरा कराया। यानी कंप्लीट बनाने वाला कौन है? इल्तुतमिश। तो इल्तुतमिश ने इल्तुतमिश ने यहाँ पर तीन मंजिल और जोड़े, तीन मंजिल और जोड़े और कुतुब मीनार का निर्माण पूरा कराया, कुतुब मीनार का निर्माण पूरा कराया। अगला अगला फिरोज शाह तुगलक। फिर ये हुआ आगे चलकर तुगलक वंश का एक शासक आया जिसका नाम था फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक। जब फिरोज शाह तुगलक यहाँ पर दिल्ली सल्तनत में आता है उस समय पर क्या होता है, इस कुतुब मीनार पर बिजली गिर जाती है। बिजली गिरने के कारण कुछ एरिया जो है इनका, यानी बोलना चाहिए मीनार का ऊपरी सिरा क्षतिग्रस्त हो जाता है। क्षतिग्रस्त होने के बाद इसका जीर्णोद्धार किया जाता है या मरम्मत या रिपेयर की जाती है। और मरम्मत करेगा वो कौन? फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक ने इसकी मरम्मत की और इसमें पांचवा मंजिल जोड़ा और कुतुब मीनार में कुतुब मीनार का पुनर्निर्माण किया। यानी कि हम देख रहे हैं कि यहाँ पर कुतुबुद्दीन ऐबक का यहाँ पर हाथ था, यानी इसे बनाने में, साथ ही साथ इल्तुतमिश ने इसे कंप्लीट किया कुतुब मीनार को बनाने में, और फिरोज शाह तुगलक ने क्या किया, उसे जीर्णोद्धार किया, पुनर्निर्माण किया। तो अब आप ही खुद बताइए यहाँ पर कौन सा ऐसा ऑप्शन दिख रहा है जो कुतुब मीनार के निर्माण में योगदान नहीं दिया, निर्माण में योगदान नहीं दिया। तो आपका कुतुबुद्दीन ऐबक, इल्तुतमिश और फिरोज शाह तुगलक तीनों ने योगदान दिया। एक ऑप्शन जो ऑप्शन नंबर सी है, यानी गयासुद्दीन तुगलक, गयासुद्दीन तुगलक में इसमें इसमें इस कुतुब मीनार को बनाने में योगदान नहीं दिया था। एक और चीज याद रख लीजिए, कुतुब मीनार जो है, कुतुब मीनार जो है कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा अपने गुरु बख्तियार काकी की याद में बनाया था। एक संत थे जिनका नाम था बख्तियार काकी, बख्तियार काकी। तो बख्तियार काकी की याद में इसने कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार की शुरुआत की थी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, किस दिल्ली सुल्तान ने रक्त व लौह की नीति अपनाई? रक्त व लौह की नीति यानी इसे हम बोल सकते हैं ब्लड ब्लड एंड आयरन की पॉलिसी, ब्लड एंड आयरन की पॉलिसी। तो ब्लड एंड आयरन या बोला जाए रक्त व लौह की नीति अपनाने वाला कौन था? तो ये था दिल्ली सल्तनत का चौथा इंपॉर्टेंट शासक, चौथा शक्तिशाली शासक जिसका नाम है बलबन। बलबन तो गयासुद्दीन बलबन जिसका पूरा नाम था। तो बलबन ने यहाँ पर रक्त व लौह की नीति अपनाई, रक्त व लौह की नीति अपनाई। अब ये रक्त व लौह की नीति क्या है? रक्त व लौह की नीति में बलबन जो है अपने विरोधियों को खत्म करने पे लगा हुआ था, यानी अपने कोई भी विरोधी को वह छोड़ता नहीं था। साथ ही साथ उनके परिवार वालों को कैद कर लेता था और बहुत ज़्यादा वहां पर कहीं ना कहीं उनका शोषण किया करता था। ये बहुत ही एक कठिन प्रक्रिया हुआ करती थी, एक कठिन पॉलिसी थी इसकी, किसकी? बलबन की। साथ ही साथ जो बलबन है, बलबन अपने सामने किसी भी व्यक्ति को अपने आंखों में आंखें मिलाने नहीं देता था। और वहां पर उसने एक और प्रथा चलाई थी जिसके बारे में एग्जाम में पूछता है। तो बलबन ने एक और प्रथा चलाई थी जिसे बोलेंगे हम लोग सिजदा, सिजदा व पाबोस की प्रथा, सिजदा व पाबोस की प्रथा। यानी बलबन की दरबार में, बलबन के दरबार में अगर कोई आएगा, बलबन की दरबार में अगर कोई आएगा तो उसे दंडवत प्रणाम करना होगा बलबन को, यानी पैरों पर गिरकर उसके सामने झुकना होगा और पैरों को चूमना होगा, उसे सिजदा कहा गया। और पाबोस की अगर बात करें, पाबोस की हम बात करें तो पाबोस यानी कि राजा के हाथों को चूमना, राजा के हाथों को चूमना, ठीक है। तो सिजदा और पाबोस की प्रथा भी चालू करने वाला कौन था? यही बलबन था, बलबन था। बलबन ने एक और चीज की थी, जैसे कि बोला जाता है कि इसके महल में, महल की ऐसी कुछ खासियत थी कि ये महल के दरवाजों को छोटा बनाता था। ये भी एक इंटरेस्टिंग चीज है। महल के दरवाजों को छोटा बनाता था ताकि अगर कोई मान लो दुश्मन, अगर मान लो कोई दुश्मन व्यक्ति आए तो हमेशा उसे दरवाजे से झुक कर आना होगा। दरवाजे से कैसे आएगा? झुक के आएगा। कोई मान लो दरवाजा छोटा झुक के ही आएगा। और जैसे ही मान लो कोई दुश्मन अगर व्यक्ति लगा तो उसके तुरंत सैनिक क्या करेंगे, सैनिक क्या करेंगे, उसका गला उसी समय काट देंगे, क्योंकि उसका सर झुका होगा और तुरंत काट देंगे। बहुत कठिन नीति अपनाई थी किसने? बलबन ने। तो याद रखिएगा बलबन ने सिजदा व पाबोस की प्रथा चालू की थी और क्या चालू की थी? रक्तवा लौ की नीति अपनाई थी, रक्तवा लौ की नीति अपनाई। अगला प्रश्न, मंगोल आक्रमणकारी चंगेज खां, चंगेज खां भारत की उत्तर पश्चिम सीमा पर निम्न में से किसके काल में आया था? मंगोल नेता चंगेज खां एक क्रूर आक्रमणकारी था, एक भयंकर इन्वेडर हुआ करता था उस टाइम का, जिसको बोलते हैं चंगेज खां। चंगेज खां जो है इल्तुतमिश के टाइम में आया था और उस समय आने का एक रीजन था। तो पहले देख लेते हैं कौन सा ऑप्शन करेक्ट है आपका। तो मंगोल आक्रमणकारी जो आया था इल्तुतमिश के समय में आया था। इल्तुतमिश के समय, इल्तुतमिश के समय ख्वारिज्म, ख्वारिज्म ख्वारिज्म से ख्वारिज्म का एक राजा आया था जिसका नाम था मांग बर्नी, मांग बर्नी।
मांग बरनी, मांग बरनी आया था। और मांग बरनी का पीछा कौन कर रहे थे? मंगोल आक्रमणकारी चंगेज खां इस मांग बरनी का पीछा कर रहे थे। और ये मांग बरनी सहायता मांगने आया था इल्तुतमिश के पास, इल्तुतमिश के पास। और जैसे कि अगर आप दिल्ली सल्तनत को थोड़ा ध्यान से पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा दिल्ली सल्तनत में गुलाम वंश का एक महत्वपूर्ण शासक हुआ था, कौन? इल्तुतमिश। और अगर ये अच्छा शासक है तो ये अपने साम्राज्य की सुरक्षा जरूर करेगा, जरूर करेगा। और साम्राज्य की जब सुरक्षा की बात आई तो इसने क्या किया, इसने देखा अगर मैं मांग बरनी की सहायता करूंगा, मांग बरनी की सहायता करूंगा तो मांग बरनी के पीछे पीछे यहाँ पर आपका चंगेज खां भी आ जाएगा। तो चंगेज खां से अपने राज्य को या दिल्ली को बचाने के लिए इसने किसकी सहायता नहीं की? मांग बरनी की सहायता नहीं की। ये के बी सी का भी प्रश्न रहा है पिछले साल का, अगर आप देखेंगे तो के बी सी में भी पूछा हुआ है, ठीक है, क्लियर है। तो मांग बरनी की सहायता किसने नहीं की? इल्तुतमिश ने नहीं की। एक और चीज इल्तुतमिश ने की थी जिसके बारे में आपको क्वेश्चन पूछता है, ये अपने राज्य की सुरक्षा के लिए यानी अपने राज्य में नियंत्रण बनाए रखने के लिए इसने चालीस सरदारों का एक ग्रुप बनाया था, चालीस तुर्क सरदारों का। और ये चालीस तुर्क सरदारों को ग्रुप को कहा जाता था तुर्काने चहलगानी। तो आप याद रखेंगे क्या कहा जाएगा? तुर्कान, तुर्कान ए चहलगानी, तुर्कान ए चहलगानी कहा गया। तो तुर्कान ए चहलगानी का निर्माण करने वाला या इस ग्रुप को, इस समूह को बनाने वाला कौन है आपका? इल्तुतमिश। इस चीज को याद रखिएगा। और एक और चीज याद रखिएगा, इसने बनाया था इल्तुतमिश ने और बलबन ने इसे समाप्त किया था, उसको भी याद रखिएगा। बलबन जो आगे चलकर एक शासक आया, जैसे अभी पिछले स्लाइड में हमने देखा था, गयासुद्दीन बलबन जब आएगा वही क्या करेगा, वही क्या करेगा, इस तुर्काने चहलगानी नाम की संस्था को क्या कर देगा, समाप्त कर देगा। क्लियर? चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक कौन था? देवगिरी के शासक, ठीक है, अलाउद्दीन खिलजी, अलाउद्दीन खिलजी खिलजी वंश का एक ये भी एक क्रूर शासक हुआ जिसने जिसने सिकंदर की तरह सिकंदर की तरह अपने साम्राज्य को फैलाना चाहा। ये भी चाहता था कि विश्व विजय करूं, तो पहले इसने टारगेट किया कि पूरे भारत को विजय कर लूं। भारत में उत्तरी क्षेत्र में इसने आक्रमण किए, उसके बाद दक्षिणी क्षेत्रों पर आक्रमण किया, और जब दक्षिणी क्षेत्रों में गया तो दक्षिणी क्षेत्रों में पहला जो अभियान किया था इसने वह किया था देवगिरी में, देवगिरी में। और देवगिरी के उस समय शासक हुआ करते थे, एक राजा हुआ करते थे जिनका नाम था रामचंद्र देव, रामचंद्र देव। तो ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है। इन रामचंद्र देव को, रामचंद्र देव पर जब आक्रमण करते हैं, देवगिरी पर जब आक्रमण करते हैं, कौन कर रहे हैं आक्रमण, कौन कर रहे हैं? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति गया था मलिक काफूर, इसने अटैक किया था वहां पर। तो जब जहां पर ये हार गया, रामचंद्र देव हार गया, बट बहुत बहादुरी से लड़ा, बहुत बहादुरी से लड़ा। इस कारण से इस कारण से इसे एक टाइटल भी दिया गया, राय रायन का टाइटल दिया गया। इसे एक टाइटल दिया गया, क्या टाइटल दिया गया? राय रायन का एक टाइटल दिया गया। किसको दिया गया? रामचंद्र देव को। रामचंद्र देव देवगिरी का शासक, देवगिरी का शासक। क्लियर है?
एक और चीज यहां पर देख लीजिए, प्रताप रुद्रदेव, ये नाम आपको दिख रहा है, प्रताप रुद्रदेव, प्रताप रुद्रदेव ये तेलंगाना अभियान, यानी कि आपका जैसे ही देवगिरी अभियान हुआ, देवगिरी अभियान के पास आपका मलिक काफूर यानी बोलना चाहिए अलाउद्दीन खिलजी का दूसरा जो अटैक हुआ, दूसरा जो आक्रमण हुआ, ये प्रताप रुद्रदेव पर हुआ। और प्रताप रुद्रदेव काकतीय वंश का राजा था, काकतीय वंश का राजा था प्रताप रुद्रदेव, काकतीय वंश का राजा था। और ये कहाँ का शासक था? तेलंगाना में। तेलंगाना वर्तमान में जो तेलंगाना है वहाँ का शासक हुआ करता था। और यहाँ पर भी अटैक किया था किसी ने? अलाउद्दीन खिलजी ने, जिसमें प्रताप रुद्रदेव हार गए थे, प्रताप रुद्रदेव हार गए थे। और इसके बारे में भी एक क्वेश्चन पूछता है कि कौन सा ऐसा शासक था, कौन सा ऐसा शासक था जिसने राजा खुश करने के लिए या उसकी अधीनता स्वीकार करने के बाद, अधीनता स्वीकार करने के बाद एक सोने की मूर्ति बनवाई और उसमें एक सोने का जंजीर अपने गले में डालकर, सोने का जंजीर यानी मूर्ति के गले में डालकर राजा के सामने पेश किया। और ऐसा सोने का जंजीर वाला मूर्ति अगर भेज रहा है तो क्या बताने की कोशिश है कि भाई मैं आपकी अधीनता स्वीकार कर लिया हूँ। राजा को इसने ऐसा किया था, एक सोने की मूर्ति बनाकर जंजीर डालकर भेजा था। तो आपको क्वेश्चन पूछेगा, क्वेश्चन पूछेगा कि ऐसा कौन सा राजा था, तो आप बताएंगे ये राजा था आपका प्रताप रुद्रदेव। और कौन से वंश का? काकतीय वंश का, काकतीय वंश का। इसी के बाद कहीं ना कहीं जो छत्तीसगढ़ के इतिहास में आप देखते हैं काकतीय वंश को, है ना, काकतीय वंश की शुरुआत यहीं से होनी चालू हो जाएगी। ये लोग जाएंगे कहाँ? बस्तर की तरफ, और बस्तर में अपने साम्राज्य की स्थापना करते हैं। बिल्कुल आपका यहाँ से आपका आज जो बस्तर में इतिहास भी देखते हैं काकतीय वंश का, वो शुरुआत यहीं से आपका होना चालू हो जाता है। क्लियर। अगला प्रश्न, निम्न में से किस सुल्तान ने बाजार सुधार लागू किए? बाजार सुधार लागू किया यानी कि आपका बाजार सुधार यानी बोले कि बाजार में, मार्केट में कुछ मार्केट में एक कंट्रोल सिस्टम लाया गया था, बाजार मूल्य नियंत्रण बोला जाता है। एक्चुअल में बाजार मूल्य नियंत्रण एक प्रणाली लाई गई थी, बाजार सुधार के अंतर्गत एक प्रणाली लाई गई थी जिसे हम बोलेंगे बाजार मूल्य नियंत्रण प्रणाली, बाजार मूल्य नियंत्रण प्रणाली। Very very important question. इस बाजार मूल्य नियंत्रण प्रणाली को लाने वाला था शासक जिसका नाम था अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी ने इसे लाया था। अब अलाउद्दीन खिलजी ने अलाउद्दीन खिलजी ने इस बाजार मूल्य नियंत्रण प्रणाली को क्यों लाया, इसे समझते हैं। सबसे पहली चीज की मैंने अभी पिछले क्वेश्चन में बताया कि अलाउद्दीन खिलजी बहुत सारे अभियान करेगा, ये सिकंदर की तरह अभियान करना चाहता था और बहुत सारे क्षेत्र को जीतना चाहता था, और इसे सिकंदर सैनी या सिकंदर द्वितीय भी कहा गया अलाउद्दीन खिलजी को। तो ये चाहता था कि दक्षिण के क्षेत्र में, उत्तर के क्षेत्रों में आक्रमण करूं, तो बट उसके पहले अगर मान लो कि बात मान लो कि बात भारत भी अगर पूरे विश्व को जीतना चाहेगा तो सबसे पहली चीज, इंपॉर्टेंट चीज क्या होगी? इंपॉर्टेंट चीज ये होगी कि उसके पास बहुत बड़ी एक सेना हो, बहुत बड़ी एक सेना हो। वैसे ही अलाउद्दीन खिलजी पहला एक ऐसा शासक होगा जो समुद्रगुप्त के बाद, यानी गुप्त वंश में जो समुद्रगुप्त था जिसने दक्षिण के अभियान किया था, वैसे ही ये भी एक शासक होगा अलाउद्दीन खिलजी जो दिल्ली सल्तनत के समय में दक्षिण में अभियान करेगा और यहाँ पर एक पहली बार एक स्थायी सेना या परमानेंट आर्मी बनाएगा। कौन? अलाउद्दीन खिलजी।
अलाउद्दीन खिलजी क्या बना रहा है? स्थायी सेना, स्थायी सेना। तो जब स्थायी सेना बनाएगा अलाउद्दीन खिलजी, स्थायी सेना बनाएगा तो होता यह है कि करीबन मान लो एक लाख दो लाख की उसकी अगर सेना है, बहुत बड़ी एक सेना बना लिया और परमानेंट आर्मी रखा है तो स्थायी सेना रखा है ना, स्थायी वेतन देना पड़ेगा। स्थायी वेतन कितना दे पाएगा, कितना दे पाएगा? मान लो दस हज़ार बीस हज़ार कुछ ऐसा दिया भी होगा, है ना, कितना दे पाएगा? ज़्यादा नहीं दे पाएगा, एक टाइम तक उससे रोकना पड़ेगा वेतन को भी, उतना ज़्यादा नहीं दे पाएगा। तो इसने सोचा कि अगर मार्केट को कंट्रोल किया जाए, क्योंकि उस समय हुआ यह था कि मार्केट में यानी जो बाजार है, बाजार में थोड़ी महंगाई बढ़ गई थी, महंगाई बढ़ गई थी और बाजार में महंगाई बढ़ने के कारण उस महंगाई का भार महंगाई का भार कहीं ना कहीं सेना के सेना के लोगों पर पड़ता। उसने इस चीज़ को भांप लिया था और इस सेना पर उस सब महंगाई की मार ना पड़े, इस कारण से उसने सोचा कि बाजार को ही क्या किया जाए, बाजार में ही मार्केट को कंट्रोल किया जाए। और वहाँ के उस समय के दुकानों में कहीं ना कहीं एक प्राइस लिस्ट, एक मूल्य लगा दिया गया कि इससे ऊपर के रेट में आपको चीज़ों को नहीं बेचना है, है ना। इससे क्या हो जाएगा, मार्केट कंट्रोल हो जाएगा और सेना के लोगों को भी सस्ती चीज़ें यानी बोलना चाहिए कम दाम पर चीज़ें मिल जाएंगी और सेना कभी अधिक वेतन की भी मांग नहीं करेगी। ये सब कुछ इसके उद्देश्य है अलाउद्दीन खिलजी के। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन, भारत में सर्वप्रथम सर्वप्रथम सांकेतिक मुद्रा या इसे हम लोग बोलेंगे token currency, token currency. Bharat में सर्वप्रथम सांकेतिक मुद्रा या टोकन करेंसी की शुरुआत किसके द्वारा की गई, किसके द्वारा की गई? तो भारत में जो सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन हुआ या इसकी शुरुआत हुई, ये तुगलक वंश के एक शासक जिसका नाम था मोहम्मद बिन तुगलक, उसने इसकी शुरुआत की थी। तो ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट होगा, करेक्ट होगा। आप जाने कि ये टोकन करेंसी या बोलना चाहिए आपका सांकेतिक मुद्रा है क्या। सांकेतिक मुद्रा उस समय की बात है जब मोहम्मद बिन तुगलक का टाइम चल रहा था, तो तुगलक वंश में या उस समय पर ऐसा हुआ कि अचानक से जहां से चांदी आया करता था या बोलना चाहिए अफगानिस्तान के आसपास से चांदी आया करता था, उस समय उस समय चांदी की कमी हो गई, मार्केट में चांदी की कमी हो गई। अब मार्केट में जब चांदी कमी हुई चांदी कमी हुई तो चांदी के सिक्के उस समय कॉइन्स चला करते थे, तो चांदी कमी होने के कारण यहाँ पर मोहम्मद बिन तुगलक ने सोचा क्यों ना मैं चांदी की जगह तांबे के सिक्के चला दूं, तांबे के सिक्के चला दूं। और जब तांबे के सिक्के चलाया तो वही क्या कहलाया, सांकेतिक मुद्रा। अभी एक्चुअल में है क्या, समझो थोड़ा सा। जैसे एक ग्राम एक ग्राम चांदी की या बोलना चाहिए सिल्वर की जो वैल्यू होगी, एक ग्राम सिल्वर की वैल्यू को कर क्या दिया, कर क्या दिया, एक ग्राम कॉपर की वैल्यू के बराबर कर दिया। और कॉपर क्या है, ये तो सस्ता है, ये सस्ता है, ये महंगा है। यानी महंगी वस्तु को बोलना चाहिए, महंगी चीज को महंगी चीज को सस्ते चीजों के बराबर कर दिया। सिल्वर को कॉपर के बराबर कर दिया और कॉपर के कॉइन या सिक्के निकालना चालू कर दिया, कॉपर के कॉइन या सिक्के निकालना यह चालू कर दिया।
सिक्के निकालना चालू कर दिया। अब हुआ ये, कॉपर जो है, तांबा जो है, लोगों को आसानी से मिल जाता था घरों घर में, यानी बोलना चाहिए आसपास के क्षेत्र में, उस क्षेत्र में दिल्ली के आसपास के, राजस्थान में भी आजकल टाइम में आज भी तांबा मिलता है, तो तांबा लोगों को आसानी से अवेलेबल था। तो लोगों ने क्या दिमाग लगाया, लोग जो हैं इसके नकली सिक्के बनाने चालू कर दिए। राजा ने तांबे के सिक्के चालू किए थे, वैसे ही तांबे के सिक्के लोग बनाना चालू कर दिए और लोगों ने घरों घर टकसाल खोल लिया। जैसे आर बी आई नोट छापता है, वैसे ही लोग घर घरों घर क्या किए, यहाँ पर घरों घर सिक्के बनने चालू हो गए। और घरों घर जब तांबे के सिक्के बनने चालू हो गए तो राजा को बहुत ज़्यादा हानि हुई, उसका राजकोष खाली होने पर आ गया था और कंगाल होने की भी नौबत आ गई थी। किसकी? मोहम्मद बिन तुगलक की। तो ये मोहम्मद बिन तुगलक के आदेशों में इसने बहुत सारे गलत आदेश दिए थे और उन आदेशों में एक यह गलत आदेश यह भी था, कौन सा? सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन, जिसको चालू किया था किसने? मोहम्मद बिन तुगलक ने, मोहम्मद बिन तुगलक ने। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। मध्यकालीन यात्री एवं लेखक इब्न बतूता किस देश का निवासी था? इब्न बतूता, ठीक है। इब्न बतूता जो है, पहली चीज एक क्वेश्चन पूछेगा आपको, इब्न बतूता किसके टाइम में आया था, ये भी एक प्रश्न बन सकता है। तो पहले उसका आंसर देख लेते हैं, फिर आपको ये आंसर मैं बता देता हूँ। इब्न बतूता जो है, जैसे अभी पिछला ही क्वेश्चन देखे थे, एक मोहम्मद बिन तुगलक नाम का एक शासक हुआ तुगलक वंश का। तो मोहम्मद बिन तुगलक के काल में या मोहम्मद बिन तुगलक के काल में जो आया था वो कौन था? इब्न बतूता। तो यह किसके काल में आया था आपका? मोहम्मद बिन मोहम्मद बिन तुगलक के काल में आया था। कौन? Ibn Battuta, Ibn Battuta. और इब्न बतूता जो था, जहाँ का निवासी था, उसको हम लोग बोलेंगे मोरक्को। मोरक्को जो है, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट है। मोरक्को जो है अफ्रीका का एक देश है, अफ्रीका का एक देश है मोरक्को। और अफ्रीका के देश का यानी मोरक्को का एक यात्री इब्न बतूता मोहम्मद बिन तुगलक के समय आया था। और इब्न बतूता की एक बुक का नाम भी आप याद रखेंगे, इब्न बतूता की एक बुक का नाम था रेहला, रेहला। इस बुक को भी आप याद रखिएगा। इब्न बतूता जब भारत में आया तो उसने एक पुस्तक लिखी, उसका नाम क्या है? रेहला, रेहला। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, फिरोज तुगलक द्वारा स्थापित दार उल सफा, दार उल सफा क्या था? दार उल सफा क्या था? दार उल सफा, तो दार उल सफा जो है उस समय का एक खैराती अस्पताल हुआ करता था, जिसकी शुरुआत फिरोज शाह तुगलक ने की थी। खैराती अस्पताल हुआ करता था जिसे दार उल सफा कहा जाता है। वैसे ही इसने एक और चीज बनाई थी, दीवाने बंदगान। दासों के लिए इसने दीवाने बंदगान भी बनाया था, दासों के लिए, दासों के लिए दीवाने बंदगान, दीवाने बंदगान दासों के लिए बनाया था।
एक और चीज याद रखेंगे, फिरोज शाह तुगलक को एक चीज के लिए और याद रखा जाता है, फिरोज शाह तुगलक को। जैसे मैंने अभी शुरुआती हमने पहला जो प्रश्न देखा वो था प्रश्न की आपका मोहम्मद बिन कासिम जब आक्रमण किया था तब वहीं पर मैंने बताया था कि जजिया कर इसने लगाया था, जजिया कर। तो जजिया कर के बारे में जब बता रहा था तो मैंने बताया था कि यहाँ पर महिला, बच्चे, बूढ़े, विकलांग और ब्राह्मणों को विशेषकर से इस समय पर इस जजिया टैक्स से छूट दी गई थी। बट जब फिरोज शाह तुगलक आया फिरोज शाह तुगलक आया तो उसने यह जजिया कर विशेषकर ब्राह्मणों पर भी लगाया। ये आपका प्रश्न बनता है कि जजिया कर ब्राह्मणों पर किसने लगाया, तो आप बताएंगे फिरोज शाह तुगलक। तो यहाँ पर जानेंगे हम कि जजिया कर जजिया कर जो लगाया गया लगाया गया किस पर लगाया गया, ब्राह्मणों पर भी लगाया गया। जजिया कर ब्राह्मणों पर भी लगाया गया, ब्राह्मणों पर भी लगाया गया। क्लियर है। अगला क्वेश्चन, दिल्ली का जो सुल्तान भारत में नहरों के सबसे बड़े जाल का निर्माण करने के लिए प्रसिद्ध है वह कौन है? नहरों का जाल, नहरों कैनाल्स सिंचाई के लिए, कृषि सिंचाई के लिए जो नहर बनाए जाते हैं उसका निर्माण किसने किया, ये पूछा है आपको। तो चार ऑप्शन है आपके पास, इल्तुतमिश, गयासुद्दीन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक और सिकंदर लोदी। सिकंदर लोदी। तो यहाँ पर हुआ ये था, तुगलक वंश का समय चल रहा था। तुगलक वंश का जो संस्थापक है यानी जिसने स्थापना की है वह है गयासुद्दीन तुगलक, और गयासुद्दीन तुगलक ने ही नहरों का सबसे बड़ा जाल बनाया, नहरों का ही सबसे बड़ा जाल बनाया। अब रीजन क्या है थोड़ा समझ लेते हैं। अब बात ये उस समय की है कि खिलजी वंश जब चल रहा था, खिलजी वंश में अलाउद्दीन खिलजी ने बहुत ज़्यादा टैक्स लगा कर रखा था किसानों पर या कृषि उत्पादन पर, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन पर बहुत ज़्यादा टैक्स लगा कर रखा था। करीबन पचास प्रतिशत का, फिफ्टी परसेंट का ये टैक्स लिया करता था, बहुत टैक्स हुआ करता था। यानी अगर एग्रीकल्चर यानी हो रही है उस भूमि पर आप टैक्स लगा रहे हो, है ना, ये टैक्स तो आप ले रहे हो ठीक है वहां तक, बट आप यहाँ पर एक चीज़ पर ध्यान नहीं दे रहे हो, वो क्या, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन या बोलना चाहिए आपका कृषि उत्पादन कितना हो रहा है, है ना। अगर कृषि उत्पादन ही नहीं होगा तो वो किसान बेचारा टैक्स कैसे देगा। आप पचास के सौ परसेंट लगा लो टैक्स, उसका कोई दिक्कत नहीं है, उसका कोई दिक्कत नहीं है, बट उत्पादन अच्छी होनी चाहिए। और ये उत्पादन अच्छी होनी चाहिए इस बात पर ध्यान दिया तुगलक वंश के शासक गयासुद्दीन तुगलक ने। और उसने पहले सोचा कि टैक्स तो मैं ले लूंगा वो दिक्कत नहीं है, सबसे पहला काम मैं क्या करूंगा कि यहाँ पर जो क्षेत्र है जहाँ पर जो किसानी यानी खेती के खेत या आपका जो भूमि है, कृषि भूमि है, उस कृषि भूमि के लिए वहाँ पर कृषि उत्पादन बढ़ सके उसके लिए उसने क्या किया, एक नहरों का पूरा एक जाल बनाया ताकि सिंचाई अच्छी हो। सिंचाई अच्छी होगी तो क्या होगी, कृषि अच्छी होगी, और कृषि अच्छी होगी तो किसान आसानी से कर राजा को दे सकता है। ये यहाँ पर गयासुद्दीन तुगलक ने पिछले कुछ शासकों से अलग किया था, इसी कारण से प्रश्न भी बना है। चलिए अगला क्वेश्चन देखें।
अगला क्वेश्चन है, तैमूर के आक्रमण के बाद भारत में किस वंश का राज हुआ? तैमूर का आक्रमण, जिसको हम लोग तैमूर लंग के नाम से भी जानते हैं, कई बार हम लोग इसको तैमूर लंग के नाम से भी जानते हैं, तैमूर लंग। तो थोड़ी सी चीजें जान लेते हैं। तैमूर जो है, तैमूर जो है तिमूर वर्ड से बना है, तिमूर, और तिमूर का मतलब होता है लोहा, लोहा। तैमूर जो है, तैमूर जो है तिमूर नाम से बना है और तिमूर का मतलब होता है लोहा। और ये जो लंग वर्ड जुड़ा है तो माना जाता है कि बोला जाता है इतिहासकारों के द्वारा, जब इसने कुछ लड़ाइयाँ लड़ रहे थे तो लड़ाई लड़ते समय लड़ाई लड़ते समय इसका एक पैर टूट गया था, तो लंगड़ा बोलते हैं। तो ये लंग जो वर्ड है, एक पैर टूटने के कारण इसके पीछे एक नाम में क्या जुड़ गया, लंग जुड़ गया, और नाम क्या पड़ गया, तैमूर लंग, तैमूर लंग। ठीक है, तो तैमूर लंग जब आक्रमण करेगा दिल्ली सल्तनत पर, दिल्ली सल्तनत पर, इसी समय हम लोग बोल सकते हैं कि दिल्ली सल्तनत का डिक्लाइन का टाइम आ गया था, पतन का समय आ गया था, है ना, पतन का समय आ गया था। और तैमूर लंग ने आक्रमण किया था, तैमूर लंग ने आक्रमण किया था तेरह सौ अंठानवे में, तेरह सौ अंठानवे में ईस्वी में इसने दिल्ली पर आक्रमण किया और दिल्ली सल्तनत पर करीबन बहुत समय तक, दो चार महीने तक करीबन इसने बहुत ज़्यादा क्या की, लूटपाट की, लूटपाट की। और लूटपाट करने के बाद यहाँ पर तुगलक वंश को इसने क्या किया, पूरी तरीके से समाप्त किया। और तुगलक वंश के बाद एक नए वंश की स्थापना करवाई और उस समय जब खिज्र खां नाम के व्यक्ति को इसने क्या किया था, बागडोर दे दी थी दिल्ली की। और खिज्र खां ने क्या किया, एक नया वंश रखा, एक नए वंश की नींव रखी, उसका नाम था सैयद वंश, सैयद वंश। यानी तैमूर के आक्रमण के बाद भारत में किस वंश का राज हुआ, तो भारत में किस वंश का राज हुआ, सैयद वंश का राज हुआ, सैयद वंश का राज हुआ। चलिए एक और चीज मैं आपको बता दूं, भारत में जो दिल्ली सल्तनत में दिल्ली सल्तनत में कौन कौन से वंश आए हैं उसका एक क्रम देख लेते हैं कि कौन कौन से क्रम में कौन कौन से आपके वंश आए, एग्जाम में आपको पूछ सकता है। यहीं पर इसी क्वेश्चन को भी देख लेते हैं। भारत में जो दिल्ली सल्तनत थे, दिल्ली सल्तनत में सबसे पहला जो वंश आया उसको बोलते हैं स्लेव डायनेस्टी या गुलाम वंश, गुलाम वंश। सबसे पहला जो दिल्ली सल्तनत में वंश आया था उसे बोलते हैं गुलाम वंश, स्लेव डायनेस्टी, स्लेव डायनेस्टी। उसके बाद उसके बाद जो दूसरा एक वंश आया, दूसरा एक वंश आया उसे हम लोग बोलते हैं खिलजी वंश। क्या बोलेंगे? खिलजी वंश, खिलजी वंश। तीसरा जो वंश आएगा खिलजी के बाद तुगलक आएगा, खिलजी के बाद आएगा तुगलक वंश। और इसी तुगलक वंश के टाइम में, तुगलक डायनेस्टी के टाइम में यहाँ पर अटैक होगा किसका, तैमूर का, थर्टीन नाइंटी एट में, और ये तुगलक वंश क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। फिर मैंने बताया तुगलक वंश के बाद अगला जो वंश आया वो कौन सा वंश है, सैयद वंश, सैयद वंश। और इस सैयद वंश की स्थापना, सैयद वंश की स्थापना जिसने की थी उसका नाम था खिज्र खां, सैयद वंश की स्थापना किसने की थी? खिज्र खान ने। उस सैयद वंश के बाद अंतिम दिल्ली सल्तनत का एक शासन आया, एक वंश आया, उसे हम लोग बोलते हैं लोधी वंश। लोधी वंश दिल्ली सल्तनत का आखिरी वंश लोधी वंश, लोधी वंश। क्लियर है? तो आपको कभी पूछा जाए कि पहला वंश कौन था दिल्ली वंश, दिल्ली सल्तनत का, तो आप बताएंगे गुलाम वंश, फिर आपका आया खिलजी वंश, फिर आपका आया तुगलक वंश, फिर सैयद और लोधी। ये पांच वंश ने, इस पांच वंशों ने, इन पांच वंशों ने कहाँ शासन किया? दिल्ली सल्तनत पर शासन किया। अगला क्वेश्चन, आगरा शहर की स्थापना किसने की? आगरा शहर की स्थापना, आगरा जो वर्तमान का आगरा देखते हैं, दिल्ली के पास यू पी में एक जगह है आगरा, जहां आपका फेमस ताजमहल बना हुआ है, उस आगरा शहर की स्थापना किसने की? ठीक है, तो आगरा शहर की स्थापना लोधी वंश के शासक, लोधी वंश के शासक सिकंदर लोधी ने की। सिकंदर लोधी ने इस आगरा शहर की स्थापना की। अब जो लोधी वंश है, जैसे हमने बताया था, दिल्ली सल्तनत का आखिरी वंश होगा कौन सा? लोधी वंश। दिल्ली साम्राज्य, दिल्ली सल्तनत का आखिरी वंश कौन सा? लोधी वंश। तो लोधी वंश ये जो लोधी हुआ करते थे, ये लोधी हुआ करते थे, इसे एक और चीज में आपको पूछा जाएगा कि प्रथम अफगान साम्राज्य, प्रथम अफगान साम्राज्य कौन सा था? प्रथम अफगान साम्राज्य कौन सा था? तो आप बताएंगे ये था लोधी वंश। लोधी वंश, लोधी वंश जो है प्रथम अफगान साम्राज्य इसे कहेंगे। और आगे चलकर एक सूर साम्राज्य या सूर वंश भी आएगा, उसे हम लोग द्वितीय अफगान साम्राज्य कहेंगे, द्वितीय अफगान साम्राज्य। क्लियर है? अगला क्वेश्चन, अब्दुल रज्जाक विजयनगर आया था। अब्दुल रज्जाक ईरान का एक यात्री था, ईरान का एक राजदूत था अब्दुल रज्जाक। ये विजयनगर साम्राज्य के समय भारत में आया था। विजयनगर साम्राज्य, विजयनगर साम्राज्य जिसकी स्थापना, जिसकी स्थापना ठीक है, विजयनगर साम्राज्य जिसकी स्थापना मोहम्मद बिन तुगलक के समय हरिहर व बुक्का नाम के दो भाइयों ने की थी। हरिहर व बुक्का नाम के दो भाइयों ने की थी और अपनी राजधानी बनाई थी किसको? हम्पी कर्नाटक को। हम्पी कर्नाटक को अपनी राजधानी बनाई थी। तो यहीं पर आपको पूछा रहा है कि अब्दुल रज्जाक किसके टाइम में आया था? तो अब्दुल रज्जाक जो आया था देवराय द्वितीय के काल में आया था। देवराय द्वितीय के काल में ईरान के एक राजदूत इस देवराय द्वितीय के काल में आया था। एक और चीज आपको याद रखना है, जब देवराय द्वितीय के बारे में बात करें और देवराय फर्स्ट के बारे में बात करें, ये दोनों राजा ये दोनों राजा जो है उस समय विजयनगर साम्राज्य के संगम वंश के राजा हुआ करते थे। कौन सा वंश था ये? संगम वंश के राजा थे, संगम वंश के राजा थे। कौन? आपके देवराय फर्स्ट और देवराय द्वितीय। देवराय फर्स्ट के टाइम में भी एक यात्री आया था, एक यात्री आया था। जैसे इसके टाइम में ईरान का एक यात्री आया, देवराय द्वितीय के टाइम में ईरान का यात्री अब्दुल रज्जाक आया, वैसे ही देवराय फर्स्ट के टाइम में आपको पूछेगा कौन आया था, तो आप बताएंगे इटली का एक यात्री आया था। इटली का एक यात्री जिसका नाम था निकोलो, इटली का एक यात्री आया था जिसका नाम था Niccolo de Conti. Niccolo de Conti कहाँ आया था? विजयनगर आया था, विजयनगर। ठीक है, तो देवराय फर्स्ट के टाइम में कौन आया? Niccolo de Conti. और देवराय सेकंड के टाइम में कौन आया? अब्दुल रज्जाक आया, अब्दुल रज्जाक।
चलिए अगला प्रश्न, तालीकोटा का युद्ध कब लड़ा गया था? तालीकोटा है ना, ये विजयनगर साम्राज्य संबंधित ही प्रश्न है। तो तालीकोटा का एक भयंकर युद्ध लड़ा गया और ये युद्ध लड़ा गया था बहमनी साम्राज्य और आपका विजयनगर साम्राज्य के बीच। उस समय विजयनगर साम्राज्य के एक शासक हुआ करते थे। एक विजयनगर में एक वंश चल रहा था, जैसे कि एक वंश के बारे में एक वंशावली भी आपको बता देता हूं कि विजयनगर में कौन कौन से वंश आए, उसे भी आप जान लीजिए। सबसे पहला जो हमने एक वंश देखा था वो कौन सा था? संगम वंश। सबसे पहला वंश आएगा विजयनगर में संगम वंश। उसके बाद आएगा सालू वंश, सालू वंश, सालू डायनेस्टी। तीसरा आएगा आपका तुलु वंश, तीसरा आएगा आपका तुलु। और चौथा इस वंश का विजयनगर साम्राज्य में आया था वह था अरिविडु, अरिविडु, अरिविडु वंश। ठीक है, तो ये चार वंश आए थे, संगम, सालू, तुलु और अरिविडु, अरिविडु। तो जिसमें तुलु वंश का एक शासक था कृष्णदेवराय, तुलु वंश का ही शासक था कौन? कृष्णदेवराय। और कृष्णदेवराय के बाद अगले कुछ शासक आते हैं, उनमें एक शासक था जिनका नाम था सदाशिव। सदाशिव के टाइम में ही, उन्हीं के काल में यहाँ पर बहमनी साम्राज्य का बहमनी साम्राज्य का आक्रमण हो गया था और इसमें कहीं ना कहीं आपका पूरा जो आपका विजयनगर साम्राज्य है पूरा तहस नहस हो गया, या बोला जाए वह समाप्ति के कगार पर आ गया था। तो यह तालीकोटा युद्ध में क्या हुआ था उसे जान लेते हैं, जिसके बारे में आपका क्वेश्चन पूछा है। तो आपको ऑप्शन दिया है अकबर और मालवा के बीच में लड़ा गया, तो ये तो गलत ही है। विजयनगर और बहमनी साम्राज्य और विजयनगर और बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा की संयुक्त सेनाओं के बीच लड़ा गया, या बोला है शेरशाह और हुमायूं के बीच। तो यहां पर आप दो ऑप्शन देख रहे हैं बी और सी, जिसमें एक में लिखा हुआ है विजयनगर और बहमनी राज्य, इनके बीच लड़ा गया, बट ऐसा नहीं है। कई लोग इस ऑप्शन को भी लगा देंगे ऑप्शन नंबर बी को, बट ऐसा नहीं हुआ था। वहां पर विजयनगर विजयनगर के अपोजिट में जो शासक थे, बहमनी राज्य उस समय पर टूट चुका था। बहमनी राज्य पांच भागों में टूट चुका था। पांच भागों में कौन कौन सा था आपका? एक था आपका गोलकुंडा, ये बहमनी राज्य के बारे में बता रहा हूं मैं, बहमनी, ये बहमनी राज्य जो पांच भाग में टूट चुका है, गोलकुंडा, बरार, तीसरा है बीदर, बीदर, चौथा अहमदनगर, अहमदनगर और पांचवा है बीजापुर, बीजापुर। तो उस समय जो आपका बहमनी राज्य है पांच पार्ट में डिवाइड हो गया था। इसमें से इसमें से चार जो राज्य हैं, चार राज्य बहमनी के चार राज्य ने, चार सेनाओं ने क्या किया था, भाग लिया था। और ये चार कौन कौन से थे? गोलकुंडा ने भाग लिया था, बीदर ने भाग लिया था, बीजापुर ने भाग लिया था और अहमदनगर ने भाग लिया था। इसमें इस युद्ध में, तालीकोटा के युद्ध में बरार शामिल नहीं हुआ था बहमनी वंश की तरफ से। तो आपका ऑप्शन कौन सा होगा? ऑप्शन नंबर सी, जिसमें विजयनगर और दूसरी तरफ कौन थे? बीजापुर, अहमदनगर, गोलकुंडा और एक और हम लिख लेते हैं यहाँ पर संयुक्त सेना में एक और वंश आ जाएगा, एक और राज्य आ जाएगा, वो होगा बीदर। और भाग जो नहीं लेगा वो कौन नहीं लेगा? बरार नहीं लेगा।
इस तालीकोटा के युद्ध का अगर टाइम हम देखें, ये तालीकोटा का जो युद्ध लड़ा गया ये लड़ा गया पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में, फिफ्टीन सिक्सटी फाइव में इसे लड़ा गया। और इसे एक नाम से और जाना जाता है, इसे बोलते हैं राक्षसी तंगड़ी का युद्ध बोलते हैं। तालीकोटा के युद्ध को हम लोग किस नाम से जानते हैं? राक्षसी तंगड़ी के युद्ध के नाम से भी जानेंगे, राक्षसी तंगड़ी का युद्ध भी कहा जाएगा। किसको? तालीकोटा के युद्ध के, तालीकोटा के युद्ध को। क्लियर है। अगला क्वेश्चन, प्रमुख तेलुगु कवि श्रीनाथ किसके दरबार में थे? किसके दरबार में? ये पी एस सी का cgpsc में भी पूछा हुआ है, व्यापम में एक दो बार पूछा जा चुका है। ये भी विजयनगर साम्राज्य की बात हो रही है और एक तेलुगु कवि की बात की गई है। तो तेलुगु कवि जो है श्रीनाथ जो है आपके देवराय द्वितीय के समय में थे, ऑप्शन नंबर सी। इसके समय में श्रीनाथ नाम के एक कवि इसके दरबार में रहा करते थे। और श्रीनाथ की एक बुक का भी नाम आप याद रखेंगे, इन्होंने एक पुस्तक लिखी थी जिसका नाम था हरिविलासम, हरिविलासम, हरिविलासम। यहीं पर एक और चीज आपको जैसे मैंने बताया था, देवराय द्वितीय जो है, देवराय द्वितीय जो है, है ना, देवराय द्वितीय के समय में कौन यात्री आया था? अब्दुल रज्जाक। थोड़ा सा रिवाइज भी करते रहिए, हमेशा रिवीजन करेंगे, जितना ज़्यादा आप बेटर रिवीजन करेंगे उतना ज़्यादा आपको रिजल्ट मिलेगा। थोड़ा इतिहास में आपको चीज़ें याद भी करनी पड़ती हैं। तो देवराय द्वितीय के टाइम में कौन आया था आपका? अब्दुल रज्जाक आया था। वैसे ही देवराय प्रथम के बारे में मैंने क्या बताया, निकोलो डी कोंटे आया था, जिसमें देवराय द्वितीय को एक टाइटल मिला हुआ था गज बेटकर, गज बेटकर। और गज बेटकर का मतलब होता है हाथियों को मारने वाला, हाथियों को मारने वाला या हाथियों पर जीत पाने वाला। कौन? देवराय द्वितीय, देवराय द्वितीय। क्लियर है। तो ये जो हम लोग मेडिवल इंडिया, मध्यकालीन भारत के आज कुछ प्रश्न हमने देखे, और अगले क्लास में हम इन सीरीज को, इसी सीरीज को, इस क्वेश्चन के सीरीज को आगे बढ़ाएंगे। तो मध्यकालीन का आज हमने कहीं ना कहीं दिल्ली सल्तनत का ही टॉपिक देखा है। अगला हम जो देखेंगे वो मुगल काल का टॉपिक होगा। इसी के साथ जो है हम वीडियो को समाप्त करेंगे, और वीडियो को समाप्त करने के पश्चात कुछ चीज़ों को और मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा कि कभी भी इतिहास को पढ़ते हैं तो इतिहास को आपको दो से तीन बार जरूर पढ़ना होगा, दो से तीन बार पढ़ना होगा। जैसे एक बार अगर आप पहले दिन किसी इतिहास के टॉपिक देखें, कई बार होता है कि हम लोग पहले बार किसी व्यक्ति का नाम सुनते हैं तो वो माइंड में नहीं बैठता, दूसरी बार आपको देखना होगा, एक दो हफ्ते में फिर रिवाइज कीजिए उन चीज़ों को। जैसे ये आज का वीडियो आप देखें, आज के वीडियो को फिर क्या कीजिए, थोड़ा सा रिवाइज कीजिए। कुछ टाइम बाद फिर आप जब क्वेश्चंस लगाने जाएंगे तो फिर एक बार आपको और रिवीजन होगा। कुछ कभी कभी आप पुस्तकों से भी पढ़िए, तब जाके दो तीन चार चार बार आप जब रिवीजन करेंगे तब जाकर आप एग्जाम में कॉन्फिडेंस रहेंगे। और जब चार ऑप्शन दिखेंगे तो वहाँ पर आपको कोई भी कन्फ्यूजन नहीं होगा, आसानी से आप प्रश्नों के उत्तर दे देंगे। इसी के साथ मैं आज का वीडियो समाप्त करता हूँ। मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।